नमस्कार। आज इस वीडियो में हम लोग अध्याय सात का अध्ययन करेंगे। चैप्टर का शीर्षक है, अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। मतलब अशोक एक सम्राट था जिसने युद्ध को छोड़ दिया, उसका परित्याग कर दिया। ये अध्याय सात का चैप्टर का नाम हुआ। अब हम लोग आगे देखते हैं। रोशन के रुपए। रोशन कोई बच्चा है, उसके रुपए। जन्मदिन पर रोशन को दादाजी से कड़क नोट मिले। उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था। उसे एक नया सीडी खरीदने का बहुत मन था, लेकिन साथ ही वह बिल्कुल नए कड़क नोटों को देखना और छू कर महसूस करना चाहती थी। मतलब रोशन लड़की है। तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांधी जी का मुस्कुराता चेहरा बना हुआ था और बाईं तरफ छोटे छोटे शेर चित्रित थे। उसने सोचा, आखिर यहाँ शेर क्यों बने हुए हैं? अब ये शेर, रुपए पर जो शेर है, शेर की तस्वीर है, उसके विषय में रोशन के मन में जिज्ञासा पैदा हुई और जिज्ञासा शिक्षा प्राप्त करने की पहली सीढ़ी है। पढ़ने वाले को जिज्ञासु होना चाहिए। रोशन के मन में जिज्ञासा पैदा हुई कि वह जो नोट उसको दादाजी ने दिए उस पर शेर के चित्र क्यों हैं। एक बहुत बड़ा राज्य, एक साम्राज्य। हम जिस, हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है। उन्हें पत्थरों को काट कर बनाया गया और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया था। इस विषय में तुमने अध्याय छः में पढ़ा। इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्तंभों और पत्थरों पर अभिलेख उत्कीर्ण किए गए। इसके पहले कि हम यहाँ यह जानें कि इन अभिलेखों में क्या लिखा है, यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य की साम्राज्य, राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता था, राज्य को साम्राज्य क्यों कहा जाता है या था।
अशोक जिस साम्राज्य पर शासन करते थे, उसकी स्थापना उनके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 साल पहले की थी। चाणक्य या कौटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंद्रगुप्त की सहायता की थी। चाणक्य के कई विचार हमें अर्थशास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं। ठीक है, तो चाणक्य कौन थे? उनका दूसरा नाम था कौटिल्य। वे बुद्धिमान व्यक्ति थे, उन्होंने चंद्रगुप्त को सहायता की और चाणक्य के महत्वपूर्ण विचार अर्थशास्त्र नामक पुस्तक में अंकित हैं। वंश, जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वंश का कहा जाता है। वंश, मौर्य वंश में तीन महत्वपूर्ण राजा हुए, चंद्रगुप्त, उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक। साम्राज्य में बहुत से नगर थे। मानचित्र में उन्हें काले बिंदुओं से दिखाया गया है। इनमें साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र, उज्जैन और तक्षशिला जैसे प्रमुख नगर थे। तक्षशिला उत्तर पश्चिम और मध्य एशिया के लिए आने जाने का मार्ग था। दूसरी तरफ उज्जैन उत्तरी भारत से दक्षिणी भारत जाने वाले रास्ते में पड़ता था। शायद नगरों में व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार रहा करते थे। नगरों में रहते थे व्यापारी, सरकारी अधिकारी और शिल्पकार। साम्राज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसानों, पशुपालकों के गांव बसे हुए थे। मध्य भारत जैसे इलाकों में ज़्यादातर हिस्सा जंगलों से भरा हुआ था। वहाँ पर लोग फल फूल का संग्रहण और जानवरों का शिकार करके जीविका चलाते थे। साम्राज्य के अलग अलग इलाकों में लोग, अब वो जो पढ़ेंगे उसके पहले यहाँ देखते हैं, जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले हैं उन्हें लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। इसमें ये सारे इलाके साम्राज्य के भीतर थे। उन देशों के नाम बताओ जहाँ अशोक के अभिलेख मिले हैं। भारत के कौन से राज्य मौर्य साम्राज्य से बाहर थे? ये लिस्ट बनाना है। तो देखिए सब लाल वाले सब अशोक के अंतर्गत थे। ठीक, जहाँ लाल नहीं है वो नहीं था।
जिन जगहों पर अशोक के शिलालेख मिले हैं, शिलालेख, शिला पर लिखी हुई बातें थी और शिलालेख जहाँ मिले हैं उन्हें लाल बिंदुओं से दिखाया गया है। चलिए, तक्षशिला में नहीं मिला है। इसके अलावा आपको ये पाटलिपुत्र में भी शिलालेख नहीं मिला है, उज्जैन में भी नहीं मिला है, ये सब। अब आगे महत्वपूर्ण नगर, ये काले वाले महत्वपूर्ण नगर भी थे लेकिन वहाँ शिलालेख नहीं मिले। ठीक है, भाषाएं बोलते थे। वे लोग शायद अलग-अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहाँ तक कि अलग-अलग किस्म की पोशाक भी पहनते थे। राज्य साम्राज्य से कैसे भिन्न हैं? क्योंकि साम्राज्य राज्यों में बड़े से बड़े होते हैं और उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की ज़रूरत होती है, इसीलिए सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा राज संसाधनों की ज़रूरत होती है। सम्राटों को राजाओं की तुलना में ज़्यादा संसाधनों की ज़रूरत होती है, रिसोर्स की। इसी कारण उन्हें बड़ी संख्या में कर इकट्ठा करने वाले अधिकारियों की ज़रूरत होती है। साम्राज्य का प्रशासन। साम्राज्य का प्रशासन, चूँकि मौर्य साम्राज्य बहुत बड़ा था, इसलिए अलग-अलग हिस्सों पर अलग-अलग ढंग से शासन किया जाता था। पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर सम्राट का सीधा नियंत्रण था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गांवों और शहरों के किसानों, पशुपालकों, शिल्पकारों, व्यापारियों से कर इकट्ठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था, जो राजा के आदेशों का उल्लंघन करते थे। अधिकारी उनको सजा भी देते थे। इनमें से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेशवाहक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्यकलाप पर नज़र रखते थे। इन सबके ऊपर सम्राट था, जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य साम्राज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। इन पर तक्षशिला या उज्जैन जैसी प्रांतीय राजधानियों से शासन किया जाता था। प्रांतीय राजधानी कौन थी? तक्षशिला और उज्जैन। कुछ हद तक पाटलिपुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था। अक्सर राजकुमारों को वहाँ का राज्यपाल बनाकर भेजा जाता था, लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानीय परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था।
स्थानीय परंपराओं और नियमों को। प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तृत क्षेत्र थे। इनके इलाकों में मौर्य शासक सिर्फ मार्गों और नदियों पर नियंत्रण रखने की कोशिश करते थे, जो कि आवागमन के लिए महत्वपूर्ण थे। यहाँ से उन्हें जो भी संसाधन कर और भेंट के रूप में मिलते थे उसे इकट्ठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थशास्त्र में यह लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिण भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में इकट्ठे किए जाते थे। नजराना, जहाँ कर नियमित ढंग से इकट्ठे किए जाते थे, वहीं नजराना अनियमित रूप से जब भी संभव हो इकट्ठा किया जाता था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्रायः ऐसे लोगों से लिए जाते थे जो स्वेच्छा से इसे देते थे। ये चढ़ावा चढ़ाया जाता था, नजराना इसको कहते हैं। ज़बरदस्ती नहीं थी, स्वेच्छा से जो दे सकते थे वो देते थे सरकार को, राजा को। राजधानी में सम्राट मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मेगास्थनीज ने जो कुछ देखा उसका विवरण दिया। यहाँ हम उसके विवरण का एक अंश दे रहे हैं। सम्राट का जनता के सामने आने के अवसरों पर शोभा यात्रा के रूप में जश्न मनाया जाता था। उन्हें एक सोने की पालकी में ले जाया जाता था। उनके अंगरक्षक सोने और चांदी से अलंकृत हाथियों पर सवार रहते हैं। कुछ अंगरक्षक पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक झुंड रहता है जो सम्राट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतः हथियारबंद महिलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई उनकी हत्या करने की कोशिश न करे। उनके खाना खाने के पहले खास नौकर उस खाने को चखते हैं। वे लगातार दो रात एक ही कमरे में नहीं सोते थे। और पाटलिपुत्र, जिसका आधुनिक नाम पटना है, के बारे में उसने लिखा, यह एक विशाल और खूबसूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है जिसमें 570 बुर्ज और चौंसठ द्वार हैं।
दो और तीन मंजिल वाले घर लकड़ी और कच्ची ईंटों से बने हैं। राजा का महल भी काठ से बना है, जिसे पत्थर की नक्काशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ़ से उद्यानों और चिड़ियों के बने बसेरों से घिरा है। राजा द्वारा खाना खाने के पहले खास नौकर उसे खाने को क्यों चखते थे? पाटलिपुत्र मोहनजोदड़ो से किस तरह भिन्न था? ये सब सोचने की बात है। अध्याय तीन में देखेंगे तो आपको सब याद हो जाएगा। और अंत में जंगल वाले इलाके आते थे। वहाँ रहने वाले लोग काफ़ी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथों, हाथी, लकड़ी, मधु और मोम जैसी चीज़ें लाकर दें। अशोक एक अनोखा सम्राट। अशोक के विषय में कहा जाता है कि अपने तरफ़ का एक अनोखा सम्राट था। अशोक मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। वो ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुँचाने की कोशिश की। अशोक के ज़्यादातर अभिलेख प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में हैं। अभिलेख किस भाषा में है तो प्राकृत में, और लिपि कौन है तो ब्राह्मी। अभिलेखों में शासक के, राजा के आदेश होते थे, इच्छा होती थी, जो आम जन के लिए होते थे, जो शासन करने के नियम से संबंधित होते थे। कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का अभिलेख अपने एक अभिलेख पर लिखा हुआ है। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही, राजा बनने के आठ साल बाद मैंने कलिंग विजय की। लगभग डेढ़ लाख लोग बंदी बना लिए गए, एक लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए। इसमें कुछ अपार दुख, इससे मुझे अपार दुख हुआ। क्यों? जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है तो लाखों लोग मर जाते हैं, बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं, इसमें ब्राह्मण और श्रमण भी मारे जाते हैं। जो लोग अपने सगे संबंधियों और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तो तथा दासों और मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं। इसीलिए मुझे पश्चाताप हो रहा है कि अब मैंने धम्म पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया है। धम्म मतलब बौद्ध धर्म की नीतियों का अनुसरण करने का। मैं मानता हूँ कि धम्म के, धम्म मतलब बौद्ध धर्म, माध्यम से लोगों का दिल जितना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा अच्छा है। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूँ, लिख रहा हूँ कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध न करें। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धर्म को कैसे बढ़ाया जाए, बौद्ध धर्म को। कलिंग की लड़ाई से युद्ध को लेकर अशोक के विचारों में कैसे परिवर्तन आया? धम्म संस्कृत शब्द धर्म का प्राकृत रूप है। अशोक का कलिंग युद्ध। कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। मानचित्र पाँच पृष्ठ अड़सठ देखो। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि वे भविष्य में अब कभी युद्ध नहीं करेंगे। उत्कृष्ट पॉलिश वाले पत्थर की इस मूर्ति को देखो। ये बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। यह उस समय की मूर्तिकला का एक नमूना है। समझे? वो क्या है? तो ये देखिए, साँड़ का चित्र है, कितना हेवी। अशोक का धम्म क्या था? अब अशोक का धम्म धर्म क्या है, इसको पढ़ते हैं। अशोक के धम्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही यह उनका कर्तव्य था कि अपनी प्रजा को निर्देश दें। वे बुद्ध के उपदेशों से भी प्रेरित हुए थे। ऐसी कई समस्याएँ थीं जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उनके साम्राज्य में अलग अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे और इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था। जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के हाथ साथ क्रूर व्यवहार किया जाता था। इसके, इनके अलावा परिवार में व पड़ोसियों के बीच भी झगड़े होते रहते थे। अशोक ने महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका कर्तव्य है, इसीलिए उन्होंने धम्म महामात्य नाम के अधिकारियों की नियुक्ति की, जो जगह जगह जाकर धम्म की शिक्षा देते थे। धार्मिक पदाधिकारी नियुक्त किए गए जो लोगों को शांति से रहने का प्रवचन देते थे। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिए। अधिकारियों को यह निर्देश दिया गया कि वे राजा के संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएँ जो खुद नहीं पढ़ सकते थे। अशोक के धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीक तथा श्रीलंका में भी दूत भेजे गए। पृष्ठ संख्या छिहत्तर और सतहत्तर पर दिए गए मानचित्र छः में इन क्षेत्रों को पहचान कर प्रयास कीजिए, पहचानने का प्रयास कीजिए। उन्होंने सड़कें बनवाई, अशोक ने कुएँ खुदवाए, विश्राम गृह बनवाए। इसके अतिरिक्त उन्होंने मनुष्यों व जानवरों की चिकित्सा की भी व्यवस्था की। अपनी प्रजा के लिए अशोक के संदेश। लोग अपनी विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते हैं। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते हैं, जब उन्हें बच्चों का विवाह होता है, उनके बच्चों के जन्म पर और जब यात्रा शुरू करते हैं, तब वे तरह तरह के अनुष्ठान करते हैं। ये कर्मकांड किसी काम के नहीं। इसके बदले यदि लोग दूसरी रीतियों को माने तो यह ज़्यादा फलदायी होगी। ये अन्य प्रकार की रीतियाँ क्या है? यह है अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना और सभी जीवों पर दया करना, ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान देना, अपने धम्म की प्रशंसा या दूसरों के धम्म की निंदा करना। दोनों ही बातें गलत हैं। हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बड़ाई और दूसरों के धर्म की बुराई करता है तो वह वास्तव में अपने धर्म को ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा है। इसलिए, इसीलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है, उनके धर्मोदेश आज भी, धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिन्हें हम समझ सकते हैं और जिनमें हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। अशोक ने धर्म के विचारों को दूर दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया जो आपके अनुसार आज भी प्रासंगिक हैं। अशोक के संदेश के इन हिस्सों को बताओ जो आज भी प्रासंगिक हैं। करुणा, दया, तप, त्याग, ये सब आत्मनियंत्रण धर्म के मूल तत्व हैं जिन्हें अशोक ने बताया धर्म के रूप में। ब्राह्मी लिपि आधुनिक भारत की ज़्यादातर लिपियाँ पिछले सैकड़ों वर्षों से ब्राह्मी लिपि से उत्पन्न हुई। सैकड़ों वर्षों में ब्राह्मी लिपि से ही पैदा हुई हैं। यहाँ आप अ अक्षर को अलग अलग भाषाओं की लिपियों में देख सकते हैं। अलग अलग भाषा में कैसे लिखते हैं सो देखिए। आरंभिक ब्राह्मी में यह है, देवनागरी में अ ऐसे है, बांग्ला में अ है, मलयालम में अ ऐसे है और तमिल में अ ऐसे है। अशोक एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया। मौर्य साम्राज्य के उभरने से थोड़ा पहले, लगभग 2400 वर्ष पहले चीन में सम्राटों ने चीन की दीवार का निर्माण शुरू किया। इसे बनाने का उद्देश्य उत्तरी सीमा की पशुपालक लोगों से रक्षा करना था और अगले 2000 वर्षों तक उस दीवार का निर्माण कार्य चलता रहा, जबकि साम्राज्य की सीमाएँ बदलती रहीं। यह दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है तथा पत्थर।
और ईंट से बनी है। इसकी ऊपरी सतह सड़क जैसी चौड़ी है। इस दीवार को बनाने के लिए हज़ारों लोगों को काम करना पड़ा। हर 100 से 200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए बुर्ज बने हुए हैं। पड़ोसी देशों के प्रति अशोक का रवैया चीनी सम्राटों के रवैये से कैसे भिन्न था? चीनी सम्राट भयभीत रहते थे, अशोक निश्चिंत था। अशोक ने युद्ध न करने की नीति का अनुसरण किया, जबकि ऐसे कोई नहीं थे दुनिया में जिन्होंने युद्ध का परित्याग किया। अशोक की तुलना इस दृष्टिकोण से चीनी सम्राटों से नहीं की जा सकती। तो ये पाठ यहाँ फिनिश किए। अब प्रश्नोत्तर है, आप इसको करने का प्रयास करें। ठीक है, मौर्य साम्राज्य की शुरुआत कब हुई? 2300 साल पहले, याद कर लें। और इसके बाद हम लोग इस पाठ को छोड़ते हैं। इस पाठ में प्रमुख शब्द आए साम्राज्य, राजधानी, अधिकारी, संदेशवाहक, प्रांत, धम्म। ठीक है, तो ये मुझे लगता है कि आपने इसको समझा होगा, अच्छा लगा होगा, उम्मीद करता हूँ आपने देखा वीडियो। इसके लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो।